ट्रिक, यानी कि अब नए स्टेट्स को ना महाराष्ट्र, देखो ये साथ साथ में देखते भी जाओगे तो आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ से लेके चेंज ऑफ नेम्स तक अब मैं पूरा पढ़ाऊंगा, यानी कि अब चैप्टर खत्म होने वाला है, बुक से इतना ही था। अब देखो इस ट्रिक को याद करने के लिए जो है एक चीज़ याद रखो कि कार खरीदनी है, ठीक है। इस ट्रिक को याद करने के लिए ये सोचो कि कार खरीदनी है और तभी ये आपको ट्रिक समझ में आएगी। तो REORGANISATION of state मतलब 1956 के बाद कैसे कैसे नए राज्य इंक्लूड होते रहे सीक्वेंस वाइज में, वो चीज़ आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। बाकी लक्ष्मीकांत में यही चीज़ महाराष्ट्र बगल बगल में मैच भी करते रहो ताकि आपका ये ट्रिक काम आए। तो आपकी माइंड में ये ट्रिक ऐसी घूमनी चाहिए। यूपी, UPSC में आपसे कभी क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस नहीं पूछेगा, बट हम रिस्क नहीं ले सकते। UPSC अगले साल 2021 में पूछ दे सपोज, हम, हम ही तो रिस्पॉन्सिबल होंगे खुद के लिए वो कि यार हमने UPSC पूछता नहीं है तो हमने नहीं किया, बट एक बार कर लो, ठीक है। ओके, स्टेट पीसीएस के लिए तो कर ही लो, UPSC वैसे जनरली नहीं पूछता है ऐसे, अ, जो फैक्चुअल होते हैं। ओके, सबसे पहले दो चीज़ें एक याद रख लो कि आंध्र प्रदेश सबसे पहला राज्य बना था 1953 में और रिसेंट 2014 में आंध्र प्रदेश से तेलंगाना अलग हुआ था, बस। अब उसके बाद सोचो कि कार खरीदनी है, कार खरीदनी है तो हमें बैंक के चक्कर लगाने पड़ते हैं, डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ता है, ये सब चीज़ें बनानी पड़ती हैं, ठीक है। तो पहला, इसको मैंने तीन पार्ट में, इस ट्रिक को मैंने तीन पार्ट में बांटा है। सबसे पहला है महात्मा गांधी, दूसरा है महात्मा गांधी के छोटे भाई, और तीसरा पार्ट है महात्मा गांधी के तीसरे भाई। ओके, तो ओवरऑल स्टोरी अपने मन में क्या बना लो कि कार खरीदनी है महात्मा गांधी जी को, और महात्मा गांधी के एक भाई और महात्मा गांधी के जो तीसरे भाई हैं, इन सब की सब लोग मदद कर रहे हैं महात्मा गांधी जी की, ठीक है। तो अब गांधी जी को कार खरीदनी है तो सिंपल सी बात है, सबसे पहले उनको डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा, कुछ पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले महात्मा गांधी, पहला क्या है महात्मा गांधी, महात्मा गांधी का एम निकाल लो मतलब महाराष्ट्र, गांधी का जी निकाल लो मतलब गुजरात। तो सबसे पहला राज्य तो 1953 में आंध्र प्रदेश ही बन चुका, उसके बाद के बारे में बता रहा हूँ कि 1956 के बाद कौन-कौन से राज्य बने। तो महात्मा गांधी को क्या खरीदनी है, कार खरीदनी है, उस पर उनकी मदद करते हैं उनके दो भाई, पहले और तीसरे भाई। तो सबसे पहले महात्मा गांधी को कार खरीदनी है तो वो डिमांड ड्राफ्ट में उनको बनाना पड़ेगा। तो महात्मा गांधी मतलब महा-, महात्मा का एम निकाल लो महाराष्ट्र, गांधी का जी निकाल लो गुजरात। तो सबसे पहले महाराष्ट्र और गुजरात 1960 में बनते हैं। तो महात्मा गांधी, अ, कहाँ जाते हैं, दादरा एंड नगर हवेली जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ सबसे बड़ा बैंक है, वहाँ सबसे बड़ा बैंक है लकासे दा पापेल, ठीक है। आपने देखा है ना लकासे दा पापेल मनी हाइस्ट, तो सोच लो वैसे ही कुछ हाइस्ट है जहाँ पर डिमांड ड्राफ्ट है, हाइस्ट नहीं बैंक है कोई, ठीक है। तो महाराष्ट्र और गुजरात, ठीक है, महात्मा गांधी, ठीक है, 1960। तो महात्मा गांधी कहाँ जाते हैं? दादरा एंड नगर हवेली जाते हैं डिमांड ड्राफ्ट बनाने, ठीक है। महात्मा गांधी कहाँ जाते हैं? दादरा एंड नगर हवेली जाते हैं डिमांड ड्राफ्ट बनाने। तो महात्मा का एम महाराष्ट्र और गुजरात, दादरा एंड नगर हवेली 1961 में बनता है, दमन एंड दीव 1961 में बनते हैं। तो पहला सीक्वेंस आपको याद हो गया, महाराष्ट्र, गुजरात, दादरा एंड नगर हवेली और डिमांड ड्राफ्ट। डिमांड का डी निकाल लो दमन और डी का डी निकाल लो दमन एंड दीव, 1961 में बन जाते हैं। अब साथ साथ में महात्मा गांधी का एक छोटा भाई भी था जिसका नाम था गोवा। अब गोवा याद रखो, पहले तो यूनियन टेरिटरी था, बाद में वो स्टेट में, मतलब छोटा भाई अब बड़ा भी हो चुका है। तो साथ साथ में महात्मा गांधी जी अपने साथ गोवा को भी लेके चल रहे हैं। गोवा इतना छोटा था ये माउस के जितना, ठीक है। कब? 1961 में, तब ये यूनियन टेरिटरीज हुआ करता था। उसके बाद 1987 में, ये याद रखना, बाद में 1987 में गोवा का नाम फिर से आएगा, तो मैं इसलिए इंक्लूड नहीं करूंगा उसको, क्योंकि गोवा 1987 में उस, उसको स्टेट का दर्जा मिल गया। तो जो 1961 में इतना छोटा था वो बड़ा होते हुए 1987 में इतना पहुंच गया, ठीक है। और पहले यूनियन टेरिटरी था उसका। तो पहला आपको पॉइंट, पहला वाला ट्रिक का पहला स्टोरी समझ में आ गई। महात्मा गांधी दादरा नगर हवेली जाते हैं डिमांड ड्राफ्ट बनाने, डिमांड का डी मतलब दमन एंड दीव, ठीक है। और उनके साथ साथ उनका छोटा भाई गोवा जो पहले छोटा था वो बड़ा हो चुका है, तो पहला ये हो गया। पर डिमांड ड्राफ्ट बनाने जाते हैं तो काम बनता नहीं है महात्मा गांधी जी का, उनको कार मिलती नहीं है, पर वो कहते हैं कि यार मुझे कार चलानी है। तो महात्मा गांधी अपने दूसरे भाई से बात करते हैं। महात्मा गांधी का दूसरा भाई कहता है कि यार मेरा जान पहचान के जो कुछ बैंक हैं नागालैंड में, तो मैं यहाँ है। तो महात्मा गांधी जी अभी काम कर रहे हैं सपोज साउथ अफ्रीका में, ठीक है। पर महात्मा गांधी जी का भाई भारत में ही रहना चाहता है और वो है अपना पुडुचेरी में। तो महात्मा गांधी का जो दूसरा भाई है वो पुडुचेरी से नागालैंड में जाते हैं। पहली स्टोरी आपको समझ में आ गई ना। तो महात्मा गांधी जी के, अब मैं ये तो डिटेल में बता रहा हूँ, जब आप अच्छे से समझ जाओगे ना तो आपको मतलब ट्रिक का ये रहता है कि यार आपके पास चार ऑप्शन है तो आप सॉल्व कर ही ले जाओगे। आपके पास कोई माइंड में डाउट नहीं है तो मतलब माइंड ब्लैंक है तो आप थोड़ा कंफ्यूज होगे, बट आपके पास चार ऑप्शन है तो आप यूं कर ले जाओगे। तो मैं कभी ये सजेस्ट करता हूँ कि आप कोई चीज़ मेमोराइज करने वाली है तो उसको डायरेक्ट याद करो, ओके। तो महात्मा गांधी जी का जो दूसरे भाई होते हैं वो पुडुचेरी से नागालैंड जाते हैं। नागालैंड क्यों जाते हैं? क्योंकि वहाँ पर उनकी बड़े बड़े बैंकों से पहचान है। अब वो पहले बैंक एच सी एस के पास जाते हैं, फिर दूसरे बाद एम टी एच के पास, ठीक है। देखो एच सी एच है ना, नाम से भी लग रहा है एच सी एच। तो महात्मा गांधी जी के दूसरे भाई क्यों जा रहे हैं? कार लेनी है महात्मा गांधी जी के लिए, तो वो पुडुचेरी से नागालैंड जाते हैं। और नागालैंड में ऐसा क्यों है, क्या है, वहाँ दो बैंक होते हैं उनके पास।
बड़े बड़े बैंक हैं एच सी एच बैंक और एम टी एच बैंक। पहले जाते हैं वो एच सी एच बैंक के पास, फिर जाते हैं एम टी एच बैंक के बाद। एच सी एच मतलब क्या होता है? हरियाणा, चंडीगढ़ और हिमाचल प्रदेश। और एम टी एच मतलब मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय। ठीक है, एक बार ये तो है, मैं तो ऐसे बोल दे रहा हूँ, बट आप बार बार अगर उसको देखते रहोगे ना आपको याद हो जाएगा। H C H Haryana, Chandigarh, Himachal Pradesh, M T H Manipur, Tripura और मेघालय। हरियाणा भी 1966 में बनता है, चंडीगढ़ भी 1966 में, हिमाचल प्रदेश 1971 में। फिर उसके बाद दूसरे बैंक एम टी एच में, मणिपुर भी 1972 में बनता है, 1972 में त्रिपुरा भी, मेघालय भी 1972 में भी। बट अब इतना जाने के बाद भी यार बैंकर कहते हैं कि नहीं यार इतना बड़ा हम लोन नहीं देते हैं कार के लिए, क्योंकि गांधी जी को तो बड़ी वो पॉर्श टाइप कार चाहिए होती है, तो गांधी जी को मिलता ही नहीं है इसके लिए लोन। अब लास्ट जो हमारी फाइनल जो हैं हमारे गांधी जी के जो तीसरे भाई हैं, वो कहते हैं कि यार लास्ट में अब मैं ही कुछ कर सकता हूँ। तो महात्मा गांधी जी के तीसरे भाई हैं, उनकी जान पहचान होती है सिक्किम में। अब सिक्किम से जुड़ा हुआ बहुत बड़ा मुद्दा है, सिक्किम एक अलग से चीज़ है। सिक्किम में जाते हैं, चलो मैं पहले स्टोरी कंप्लीट कर देता हूँ फिर सिक्किम का चीज़ें बताऊंगा। ठीक है, महात्मा गांधी जी के जो तीसरे भाई हैं वो जाते हैं सिक्किम में 1975 में। ठीक है, सिक्किम में वो जाते हैं 1975 में, सिक्किम चले जाते हैं। सिक्किम में तीनों भाइयों के माता पिता रहते हैं। तो महात्मा जी के जो तीसरे भाई सिक्किम जाते हैं और वहाँ का उनका थोड़ा सा प्यार बना रहता है अपने माँ अप्पा से, तो माँ अप्पा से मिलते हैं, मतलब माता और पिता से मिलते हैं। तो माता और अप्पा मतलब पिता, माता का एम निकाल लो मिजोरम, अप्पा का ए निकाल लो अरुणाचल प्रदेश में, और उनके पैर छूते हैं, पैर छूते हैं, सी एच यू, ये कबीले की लैंग्वेज ऐसा होता है ना, वो आपने चेन्नई एक्सप्रेस में भी देखा होगा, जो छोटा ऐसे कुछ ऐसी वाली लैंग्वेज बोलता है। तो आप कुछ ये सोच लो कि इस एरिया में, छत्तीसगढ़ झारखंड वाले एरिया में ट्राइबल लोग रहते हैं और पैर छूने को, छूने को छू बोलते हैं। ठीक है, तो महात्मा गांधी का जो तीसरे भाई कहाँ जाते हैं? सिक्किम में जाते हैं। वहाँ कौन मिलते हैं? उनका प्यार थोड़ा सा माँ पापा से बना रहता है, तो मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, और उनके पैर छूते हैं। ठीक है, माता पिता से मिलने के बाद उनकी क्या करेंगे? सिंपल सी बात है, पैर छुएंगे। छू मतलब छू, छू, छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड, बस ये 2000 में बनते हैं। और लास्ट तो मैंने आपको बता दिया, लास्ट तेलंगाना। तो इस तरह से मैंने सभी राज्य के बारे में आपको बता दिया। अब हाल ही में 2019 का यूनियन टेरिटरी को ऐड कर लो, 2019 वाली, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख वाली, बस खत्म, कुछ है ही नहीं पढ़ने वाला। ओके, तो I think आपका ये क्लियर हो गया होगा।
क्या था? महात्मा गांधी जाते हैं दादरा एंड नगर हवेली डिमांड ड्राफ्ट बनाने, उनके साथ उनका छोटा भाई गोवा भी जाता है जो 1987 तक बड़ा हो जाता है। यहाँ काम बनता नहीं है। कहानी का दूसरा पार्ट आता है जब महात्मा गांधी के जो दूसरे भाई पुडुचेरी से नागालैंड जाते हैं। नागालैंड में उनके दो बड़े बैंकों से जान पहचान होती है, एच सी एच और एम टी एच, बस ख़त्म। तीसरी स्टोरी क्या है, महात्मा गांधी जी के तीसरे भाई सिक्किम जाते हैं। सिक्किम में उनकी पूरी फैमिली रहती है, माता और पिता रहते हैं, उनके पैर छूते हैं। छू मतलब छत्तीसगढ़, जे मतलब झारखंड, यू मतलब उत्तराखंड, ख़त्म। बस क्या था इसमें।